SDM जोती मुरिया के बेवफाई की कहानी और मनीस दूबे के सेतानी को अब तक हर किसी ने जाना लेकिन अब तक दोस्तो किसी को भी पता नहीं है कि ये दोगला मनीस दूबे जोती मुरिया के पहले किसके साथ चक्कर चला रहा था अब दोस्तो जिस तरीकी से उसकी वारे में भंडा फोड हुआ है आप लोग भी जानकर पुरी तरह से दंग रह जाओगे और केवल इतना ही नहीं दोस्तो आपको बता दू मनीस दूबे जिसने जोती मुर्या को सिखाया था कि तुम आलोक मुर्या को परेशान करो और आलोक म मताइंगे साथी साथ दोस्तों आप लोगों के मन में सवाल होगा कि मनीस दूबे और जोती मुर्या को लेकर क्या खबर है क्या अब तक मनीस दूबे जेल जा जा चुका है जोती बल्दबनी Oh को नौकरी से बर्खास्त कर दिया गया तो पाज के इस वीडियो में के करके तमाम बातों का परदाफास करेंगे वीडियो को पुरा देखना आप लोग लेकिन सबसे पहले आप सभी भाईयों को सभी दोस्तों को नमस्कार पर नाम आदाब सच्रियाकाल जैसरी महाकाल दोस्तों और इस वीडियो को देखने वाले सभी और सवी बेहनों को दिलचे सलाम चलो दोस्तो हर रोज के तरह आज भी सच का परदा फास करते हैं और आपको हम बताते हैं वो पुराना वाला कांड क्या है दोस्तो बताया जाता है ये घटना है साल 2018 और 2019 की बीच की जब बताया जाता है मनीश दुबे यूपी के अमरोहा में तनात था वाँ पर बताया जाता है दोस्तो एक महला हमगार्ड थी जिसको ये बहुँ ज़्यादा परिसान करता था ये बताया जाता है कि मनीश दुबे उस महला हमगार्ड से कहता कि रात को तुम मेरे रूम में आना, रात को तुम मेरे आवास पर आना और आपको बता दो दोस्तों उस महला हमगार्ड को ये बहुत ज़्यादा परिसान किया करता था हलांकि मैंने इसका चर्चा पहले भी करा था, कल भी मैंने आप लोगों को बताया था कि इस मामले वे मनीज दुवे को दोसी करार दिया गया था लेकिन दोस्तों उस दिन मैंने आपको ये नहीं बताया था उस वीडियो में कि मनीज दुवे उसके साथ करता क्या क्या था आपको बता दू मनिस दुवे उस महला हमगार्ड से कहता कि रात को यदि तुम हमारे आवास पर नहीं आओगी तो हम तुमारा डुटी लगाना बंद कर देंगे तुमारा जीना हराम कर देंगे और ना जाने ये क्या क्या करता था तो आपको बता दू साल 2018-19 के बीच में ये घटना होती है और उसी वक्त बता जाता है वो महला हमगार्ड भी मनिस दुवे की खिलाब सिकायद दर्ज करवाती है लेकिन आपको बता दू साल 2018-19 में जब वो महला हमगार्ड सिकायद करती है तो उसके सिकायद पर कोई भी धिय पर पर साल 2018-19 की बीच में ही कारवाई करा जाता तो क्या इस दूस्ट का चकर साल 2020 में जोती मुर्या के साथ चलता आपको बता दू कहीं न कहीं कानून भी इसे माफ कर दिया आप सोच सकते हो दोस्तो यह जो की खुद ही एक पुलिस कर्मी था और इसका जब सिकायत करा गया एक महला हमगार्ट के दुआरा वो भी साल 2018-19 के बीच में ही तो उस वक्त क्यों नहीं इसके खिलाप एक्सन लिया गया उस वक्त एक्सन नहीं लिया गया इसलिए इसका मन बढ़ गया इसको ये लगा कि हम अगर एक महला के साथ छेड़खानी कर सकते हैं तो हम तो किसी भी महला के साथ छेड़खानी कर सकते हैं आपको बता दो दोस्तों इसके उपर आरोप ये भी है कि जब उस महला हमगार्ट ने जाकर केस दर्ज करवाई तो वहाँ पर बताया जाता है मनिस दुबे ने कुछ रुपिया देकर उस केस को बेंडिंग में डाल दिया तो आप सोच कि यसके जगोओं पर इसने मूह मारा आपको बता दो इस दोगला मनिस दुबे के बारे मन को बताया जाता है आपको बता दू साल 2020 में ये जोती मुरिया से मिल जाता है और जोती मुरिया से मिलने के बाद जोती मुरिया के साथ क्या क्या करता है वो तो आप लोग खुदी अंदाजा लगा सकते हो उसके बाद आपको बता दू साल 2021 में ये साधी करता है लेकिन आपको बतादो दोस्तो मनीस दुबे साधी करने के बावजुद भी नहीं सुधरता है ये बताया जाता है मनीस दुबे और भी ज़्यादा दोगल बाजी करना शुरू कर देता है उसके बाद दोस्तो इसके पतनी को भी पता लगना शुरू हो जाता है कि मेरा पती जो कि बार बार मनीज दुबे से लड़ाई जगरा भी करती है वो बार बार कहती है मनीज दुबे से कि तुम इसा करते क्यों हो आपको बता दो दोस्तो मनीज दुबे जिन जिन लड़कियों के साथ भी खेल करा जिन जिन लड़कियों के साथ भी ये गंदा गंदा काम करा पहले उन लड़कियों से ये दोस्ती करा उसके बाद दोस्तों उस लड़की के मन को बहलाया और मन को बहलाने के बाद उसके आगे जाकर इसने कंड करा तो आपको बता दू अल्रेडी उस हमगार्ड को भी इसने नहीं छोड़ा ये बताया जाता है दोस्तों कि ये उस हमगार्ड को परिशान करके उसके साथ कांड करी दिया उसके बाद जोती मुर्या को जो है सुपटा करके उसके साथ भी कांड करी दिया उसके बाद अपने पतनी के साथ क्या क्या किया इसके बारे में अगर दुनिया जान जाए तो पुरा दुनिया जो की मनिस दुबे को छोड़ेगा नहीं लेगिन आपको फिर भी मैं सौर्ट कर्ट में बताना चाहता हूं दोस्तों जब भी मनीस दुबे को इसकी पतनी तनुपरासर समझाती मनीस दुबे इसे मारने के लिए दोड़ता और ये भी बताया जाता है दोस्तों बार बार मनीस दुबे अपने पतनी को धमकी देता कि हम तलाक देंगे तुम ज़्यादा मत बोलो आप सोच सकते हो दोस्तों कितना ज़्यादा ये हरामी था और आपको पतादू मनीस दुबे को लेकर ये भी बताया जाता है दोस्तों कि ये बार-बार अपने पतनी से ये भी कहता कि मेरा जो मर्जी होगा वही होगा तुमारे कहन ऐसे कुछ नहीं होगा तो आपको बतादो दोस्तो मनीज दूबे और जोती मुर्या को लेकर जिस तरह से खुलासा हुआ इस बिच ये भी आप लोगों को सुनने को मिला होगा दोस्तो की जोती मुर्या जिसने आपने ही पती आलोक मुर्या के उपर आरोप लगा दी थी आप को पताई होगा दोस्तों किस तरीके से जोती मुर्या अपने पती आलोक मुर्या के साथ दोखे बाजी करी और दोखे बाजी करने के बाद दोस्तों आखिरकार उसका सिला क्या मिला उसका हसर क्या हुआ उसका अंजाम क्या मिला वो पुरा दुनिया जानता है इन दोनों ने मि मनीज दुवे को लेकर जो आप बहुत बड़ी जानकारी निकल कर सामने आ रही है वो आपको हम बताएंगे सबसे बड़ी जानकारी ये निकल कर सामने आ रही है दोस्तों कि जब जोती मुरिया और मनीज दुवे के काले कारणामों के बारे में आलोक मुरिया ने सब को कहना श बताया जाता है दोस्तों मनिस दुवे का अगर बस चलता तो वो तुरंत ही आलोक मुर्या को खतम कर देता लेकिन आपको बतादो दोस्तों मनिस दुवे को लेकर बताया जाता है वो जो कि आलोक मुर्या को मर्माने तक का भी प्लैनिंग कर लिया आपको बतादो जोती मुर्य जबे चाहां के साथ मिलकर दिस तरीके से मनिस दुլे ने प्लैनिंग करा था कि यह आलोग पो मरवाएंगे फिर जोती से साधी रचा एंगे फिर हम दोनों आयासी करेंगे लेगिन आपको बता दू मनिस्दुबे की मन में जिस तरह का सपना था दोस्टो वो सपना शकार न ह हो पाया जहां मनीज दुबे सपना देख रहा था कि हम लोग भी मजे करेंगे हम लोग भी जिंदगी अच्छे से काटिंगे लेकिन दोस्तों कहा गया है ना कि जो दूसरों का घर उजारता है उसका घर एक दिन खुद ही उजड़ जाता है तो आज के इस वीडियो में आपको करा गया था आपको बता दो जोती मुरिया का ये कहना है कि मेरा पती मुझसे 50 लाक रुपिये का डिमांड कर रहा था और ना केवल इतना बलकि वो गाड़ी का भी डिमांड कर रहा था तो इस तरह का आरोप आलोक मुरिया की उपर लगाया गया लेकिन आपको बता दो दो ये आरोप लगाया गया जोती मुरिया की दूरा नहीं बलकि उसके पीछे उसके लवर का हाथ है ये बताया जाता है जोती मुरिया जो भी कदम उठाती थी जोती मुरिया अपने पती के खिलाब जो भी आरोप लगाती थी उस आरोप से पहले वो मनीश दुबे से बातचित कर लेती थी कि ऐसा कुन सा आरोप लगाएं कि मेरा पती फंस जाएगा तो बताया जाता है मनीश दुबे जोती मुर्या का मदद करता और कहता कि ये वला आरोप लगा दो तुमारा पती अच्छे से फंस जाएगा तो आप सोच सकते हो दोस्तू मनीश दुबे किस तरीके से जोत यानि कि मनेश दूवे के उपर आरोप लगा जा रहा है उसके पतनी के दुआरा कि उसका पती जो की 80 लाग रुपिया दहेज की रूप में मांग रहा है आपको बता दू दोस्तों तनू परासर ने हाली में ये भी बताई है कि मेरा पती ये कहता है कि अगर तुम 80 लाग रु काई कि मेरा पती मेरे साथ फरोड करता है जूट बोलता है मेरे से तहेज मांग रहा है मुझे बहुत ज़्यादा परतारित कर रहा है और जवरदस्ती मुझे कह रहा है कि मैं तुम्हें तलाक दे दूंगा तो इस तरह की बाते निकल कर सामने आ रही है तो इस वीडियो की म ज़दा गिनोन आदमी नहीं बनता और आपको बता दू जिस तरीके से इसने उस महला हमगार्ट के शाथ छेरखानी करा आपको बता दू वह महला हमगार्ट जो की उतना ज़दा capable तो थी नहीं और वैसे भी दोस्तों आलोक मोरिया को भी इतना ज़दा सहयता नहीं मिल पाता लेकिन जिस तरीके से सोसल मीडिया पर मनीज दुबे का विरोध हुआ, अगर दोस्तो सोसल मीडिया के माध्यम से मनीज दुबे का विरोध नहीं होता, तो सायद मुझे नहीं लगता है दोस्तो कि मनीज दुबे को अब तक सजा भी मिल पाता, तो आप मेंसे बहुत सारे लोगों के मन में सवाल होगा कि मनीज दुबे को सजा मिलेगा की नहीं मिलेगा और मनीज दुबे का नोकरी जो की जाएगा की नहीं जाएगा तो आपको पते के लिए बता दो दोस्तों मनीज दुबे को दोसी करार दे दिया गया है उसके अलावा आपके खुशी के लिए आपको ये भी बता दू कि मनीस दुबे का आप नोकरी भी जा सकता है मनीस दुबे को बहुत जल्द बरखास्त करा जा सकता है और ना किवल इतना बलकि मनीस दुबे को कड़ी से कड़ी सजा भी दिया जा सकता है साथी साथ दोस्तों आप लोगों के म मुर्या का एक ओडियो काफी वाइरल हो रहा है जिस ओडियो में आपको सुनने को मिलेगा कि वो मनिस दुबे के साथ बेबी, बाबू, सोना और ना जैने क्या-क्या करके बात कर रही है तो इस तरह का ओडियो जो की बहुत ज़्यादा वाइरल हो रहा है दोस्तों और कहा जा पिलाल आपको बतादो दोस्तों हाली में आलोक मुरिया जिरों ने आदालत से बाहरा कर बोले थे कि मुझे बिस्बास है कि इंसाफ तो मिलेगा आपको बतादो दोस्तों आलोक मुरिया ने जिस तरीके से आवाज उठाए ऐसा सायाद ही कोई आदमी होगा जो कि इस तरीके से आवाज उठाता होगा और बहुत सारे लोगों को सुरू सुरू में ये लगा था कि जोती मुरिया जो की सही भी होगी लेकिन दोस्तों इतना सा भी ये सही नहीं है इस मामले में अगर कहा जाए तो कहीं कहीं आलोक मुरिया ही पुरा सही है और अगर बात करा जाए उसकी पतन होनी चाहिए और ना किवाल इतना दोस्तों बलकि लोगों का ये मांगा कि आलोक मुर्या को इंसाफ तो मिलना ही चाहिए तो ज्यादा कुछ इस वीडियो में नहीं कहूंगा दोस्तों मैं आपको बता दिया किस तरीके से मनीज दुबे जो कि पहले से गंदा-गंदा काम करता पहले से घिर्णा हरकत करता था और आखिरकार दोस्तों आदालत ने उसे दोसी करार दे दिया बांकि इस वीडियो की मांध्यम से जो भी जानकारिया देनी थी मने आपको दे दिया और फिलाल अगर आपको बताओं दोस्तों तो मनीज दुबे की पतनी तनुपरासर जो की बांकि दोस्तों इस मामले में आपका क्या कहना है कमेंट शक्षन में लिक्की बताना बांकि आपने परिवार बालों का दियान रखना कभी भी घलत काम नहीं करना अच्छा काम करना अच्छा रास्ता चुनना जय हिंद दोस्तों मिलता होगे नए वीडियो में नए ख़वर क साथ